Hi friends, Vidaan kitchen Indore में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये है achari bharwa karela, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा है। इसे कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। achari bharwa karela बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार करेले लिए हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट है, तो इसे हमने धो लिया है, अच्छे से पानी भी सूख गया है। तो इसके जो ऊपर का जो छिलका है उसे हम बिल्कुल नहीं निकालेंगे। अगर आपको ना पसंद हो, ज़्यादा कड़वा लगता हो तो आप उसे निकाल सकते हैं। और कुछ इस तरीके से मैं इसमें कट कर रही हूँ, यानी कि चीरा लगा रही हूँ। और अगर आपको इसके बीज नहीं पसंद हैं तो आप इस तरीके से स्पून की हेल्प से इसके बीज को निकाल सकते हैं, इसके गूदे को निकाल सकते हैं। तो मैं इसे ऐसे ही यूज़ करती हूँ और मुझे कुछ भी वेस्ट नहीं करना है और अलग से कुछ निकाल के मुझे अलग से इसमें पकाना नहीं है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और चैनल Vidaan Kitchen Indore को सब्सक्राइब ज़रूर से करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो इस तरीके से मैंने करेलों को कट कर लिया है और अब हम बनाते हैं स्टफिंग। तो स्टफिंग के लिए यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर कट कर लिए हैं और दो मीडियम साइज़ के प्याज को भी कट कर लिया है। और यहाँ पर अदरक लहसुन भी हमने कूट करके इसमें ऐड कर दिया है। और अब है ये अचार का मसाला, धनिया जीरा पाउडर, नमक और अमचूर पाउडर। तो आप कोई भी अचार का मसाला यूज़ कर सकते हैं, घर का हो तो, तो भी बढ़िया है और अगर मार्केट का हो तो भी बढ़िया है। अब इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच सरसों का तेल और इन सभी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा सा दबा दबा के मिक्स करेंगे ताकि टमाटर का जूस जो है बढ़िया तरीके से निकल करके बाहर आ जाए। और ये चटपटा सा स्टफिंग तैयार हो गया हमारा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। भरवा करेले तो आपने कई बार खाए होंगे, बस एक बार इस तरीके से bharwa karela बना करके ज़रूर से देखिएगा। अब इस तरीके से हम इसमें स्टफिंग को भर देंगे और इसे भरना है ना तो बढ़िया तरीके से दबा दबा कर भरना है, बिल्कुल स्पेस नहीं होना चाहिए कुछ भी, अच्छे तरीके से भर दीजिए दबा दबा करके। तो कुछ इस तरीके से मैं स्टफिंग को भर लूँगी करेलों में। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें नोटिफिकेशन के लिए।
बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये काफ़ी यूनिक तरीके की स्टफिंग है और अब तक आपने यूट्यूब पर इस तरीके के भरवा करेले की रेसिपी बिल्कुल नहीं देखी होगी। मेरा दावा है आपसे, एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे और उंगलियां चाट-चाट कर खाएंगे। तो यहाँ पर स्टफिंग तैयार है और बचा हुआ मसाला उसका भी यूज़ हम करेंगे। तो कढ़ाई चढ़ा दी हमने और इसमें ऐड किया है सरसों का तेल। तो दो बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड कर दें। तो यहाँ पर तेल गर्म हो गया है और फ्लेम को लो कर देना है हमें। और अब मैं इसमें करेले ऐड कर दूँगी और इसे धीमी धीमी आंच पर हम पकाएंगे। अब हम करेलों को थोड़ा फ्लिप कर देंगे। अच्छे तरीके से इसे हमें पकाना है धीमी धीमी आंच पर और बीच बीच में हम इसे इस तरीके से फ्लिप करते रहेंगे। धीमी धीमी आंच में जैसे ये करेले पकेंगे ना, वैसे ही अंदर की जो स्टफिंग है ना वो अपने आप पक जाएगी। तो आपको ये चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि प्याज कच्चे रहेंगे कि कोई चीज़ कच्ची रह जाएगी, बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम कच्चे करेले यूज़ कर रहे हैं। तो करेलों को पकने में थोड़ा समय लगता है, तो उस हिसाब से चीज़ें जो हैं अपने आप पक जाएंगी। और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है फ्रेंड्स, achari bharwa karela. अब ये जो बचा हुआ मसाला है ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो बस इसे हम पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। तो लीजिए, यहाँ पर हमारे achari bharwa karela बन करके तैयार हैं। फ्लेम को ऑफ करेंगे। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ये achari bharwa karele जब भी आप बनाएंगे ना तो आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। यकीन मानिए आपके घर में आपकी फैमिली को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो कुछ इस तरीके से इसकी स्टफिंग है, काफ़ी धुआंधार और चटपटी रेसिपी है फ्रेंड्स। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई है। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल Vidaan Kitchen Indore को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर से प्रेस करें। Bye bye.